ये है आम ज़िंदगी और ये है science ज़िंदगी। आसपास में मिलने वाले चीज़ों से आप ये balloon pump बना सकते हैं और बिना मुंह दुखाए खूब सारे बलून्स फुला सकते हैं।
Balloon pump बनाने के लिए हमें ये साइकिल के ट्यूब का टुकड़ा, ग्लू, सेलो टेप, एक स्टिफ स्ट्रॉ, बलून और ये दो डब्बे चाहिए। एक जिसमें छेद ऊपर और नीचे है और दूसरा जिसमें एक छेद नीचे और दूसरा छेद यहाँ साइड में है।
सबसे पहले हम इस साइड वाले छेद में इस स्ट्रॉ को अंदर डाल के इसको अच्छे से सील कर देंगे। अब स्ट्रॉ के इस एंड में हम इस बलून को लगाकर सेलो टेप या रबर बैंड के मदद से जोड़ देंगे। अगर हम साइकिल के ट्यूब में इन दोनों डब्बों को डाल दें, एक इस साइड में और दूसरा इस साइड में, तो दबा के छोड़ने पर कुछ नहीं होता, क्योंकि जितनी हवा बलून के अंदर आती है उतनी ही हवा बाहर भी चले जाती है। तो हमें कुछ ऐसा करना है कि यहाँ से हवा सिर्फ अंदर आए और यहाँ से सिर्फ बाहर इस बलून में जाए। उसके लिए हम इस डब्बे को निकाल के इस छेद के ऊपर एक सेलो टेप लगा देंगे। ये सेलो टेप हमें कुछ इस तरीके से लगाना है। सेलो टेप के आधे से पहले तक हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे ताकि एक चिपकने वाला भाग अभी भी खुला रहे। अब हमें इस सेलो टेप को इस छेद पे कुछ इस तरीके से रखना है ताकि ये चिपकने वाला भाग छेद से दूर रहे और बाकी पार्ट छेद को ढक दे। तो ये सेलो टेप का टुकड़ा हवा को सिर्फ एक डायरेक्शन में जाने देता है और ऐसे चीज़ को हम वन वे वॉल बोलते हैं। ढक्कन में हमने एक छेद तो किया है ताकि हवा अंदर आ पाए, लेकिन हम इसे निकाल भी सकते हैं ताकि हवा अच्छे से अंदर आ पाए। जब हवा इस डायरेक्शन से अंदर आती है तो ये सेलो टेप का टुकड़ा खुल जाता है और हवा अंदर आ जाती है। फिर ये सेलो टेप बंद हो जाता है, जिससे हवा बाहर इस डायरेक्शन में नहीं जा पाती। दूसरे वाले डब्बे में भी हम ऐसे valve को डब्बे के अंदर लगा देंगे तो हवा इस डायरेक्शन से अंदर आ सकती है और इस डायरेक्शन से बाहर नहीं जा सकती। अब हम दोनों डब्बों को इस ट्यूब के अंदर डाल देंगे।
और हमारा balloon pump बन के तैयार है। जब हम मुंह से बलून फुलाते हैं तो एक बार में बलून पूरा नहीं फूलता, इसलिए हम बलून के मुंह को हाथ से इस तरीके से बंद कर देते हैं, फिर और अंदर हवा लेते हैं और फिर बलून को फुलाते हैं। तो इस केस में हमारा हाथ एक valve बन जाता है जो समय-समय पर बलून के मुंह को बंद चालू करते रहता है। अगर हम ऐसा ना करें तो जितनी हवा बलून के अंदर थी वही हमारे अंदर चले जाएगी और फिर वही बाहर आ जाएगी, तो बलून में एक्स्ट्रा हवा नहीं जा पाएगी। मुंह से फुलाते समय जो काम हमारे हाथ कर रहे हैं वो balloon pump के केस में ये दो वॉल्व्स या सेलो टेप के टुकड़े करते हैं। जब हम ट्यूब को दबाते हैं तो ट्यूब के अंदर की हवा दोनों वॉल्व्स को ढकेलती है। इससे ये वाला valve बंद हो जाता है और दूसरा बलून के पास वाला valve खुल जाता है और सारी हवा बलून में चले जाती है। जब हम इस ट्यूब को छोड़ते हैं तो ये वाला valve खुल जाता है और बाहर की हवा अंदर आ जाती है। इस समय बलून के पास वाला valve बंद रहता है और बलून की हवा बलून में ही रहती है। ऐसा करते रहने पर बलून फूल जाता है और करते रहने पर फूट भी जाता है। इस वाले valve से हवा ट्यूब के अंदर आती है, इसलिए हम इसे सक्शन valve बोलते हैं। और इस वाले valve से हवा बलून के अंदर जाती है, इसलिए हम इसे डिलीवरी valve बोलते हैं। तो पूरे प्रोसेस में एक ही चीज़ बार-बार होते रहती है। पहले सक्शन valve खुलता है, फिर डिलीवरी, फिर सक्शन, फिर डिलीवरी, और ऐसे करते करते पूरा बलून फूल जाता है। अगर हम सिर्फ डिलीवरी valve रखें और सक्शन valve को हटा दे तो दबाने पर हवा यहाँ से ही बाहर निकल जाएगा और बलून फूल नहीं पाएगा। इसका उल्टा अगर हम डिलीवरी valve को हटा दे और सिर्फ सक्शन valve रखें तो दबाने पर हवा बलून में तो चले जाएगा, लेकिन छोड़ने पर वही हवा वापस ट्यूब में आ जाएगा। तो हमारे इस पम्प में दो valve ज़रूरी है। हमारे आसपास कई सारे पंप्स हैं, hand pump, cycle pump, water pump, cooler pump, लेकिन एक पम्प ऐसा है जिसके बिना हम जी ही नहीं सकते और वो है हमारा हृदय।
हमारे शरीर में सेल्स या कोशिकाओं को ऊर्जा बनाने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। ऊर्जा बनाने के बाद ये कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करती है। सेल्स तक ऑक्सीजन देने का काम और उनसे कार्बन डाइऑक्साइड लेने का काम खून करता है। लेकिन ऑक्सीजन तो लंग्स या फेफड़ों में मिलता है, तो खून को लंग्स के पास ऑक्सीजन लेने के लिए हमारा हृदय भेजता है। और लंग्स में जब खून ऑक्सीजन से युक्त हो जाता है तो इसे पूरे सेल्स के पास भी हमारा हृदय ही भेजता है। इसलिए हमारा दिल एक प्रकार का पंप है जो पूरे बॉडी का CO2 वाला खून लंग्स तक भेजता है और लंग्स से ऑक्सीजन युक्त खून पूरी बॉडी तक। हमारे हृदय के दो सेक्शन हैं, एक दायां और एक बायां। दोनों सेक्शन एक वॉल्व जैसा ही काम करता है। तो इस वाले सेक्शन में दो वॉल्व्स है और इस वाले सेक्शन में दो वॉल्व्स, इसलिए हमारे हृदय में टोटल चार वॉल्व्स हैं। दाएं वाले सेक्शन में पूरे बॉडी का CO2 वाला खून इस सक्शन वॉल्व से होकर अंदर आता है। हार्ट दबकर इस खून को लंग्स के पास भेजता है। लंग्स में खून से कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाता है और उसमें ऑक्सीजन भर जाता है। फिर ये ऑक्सीजन युक्त खून बाएं वाले सेक्शन में इस सक्शन वॉल्व से अंदर आ जाता है। हार्ट फिर से दबकर इसे पूरे बॉडी में पहुंचा देता है। ये पूरी प्रक्रिया एक साथ साइड बाय साइड चलते रहती है। Balloon pump के केस में तो दबाने और छोड़ने का काम हमारे हाथ करते हैं, लेकिन हृदय के केस में दबने और छोड़ने का काम हमारे हृदय के मसल्स करते हैं। तो हमारा दिल धक धक करता रहे, इसलिए हमें रोज़ कसरत करनी चाहिए और सेहतमंद खाना चाहिए। तो एक्सरसाइज करते रहें, दिल को चलाते रहें और balloon pump से बलून फुला फुला कर अपने बर्थडेज मनाते रहें।
Oh my God, what is this? Pin है किसी के पास? हाँ।